दोस्तों YouTube की तरफ से बहुत ही ज़बरदस्त अपडेट, दो अपडेट निकल कर आया है। जी हाँ दोस्तों, मैं लगातार अपडेट को बताता रहता हूँ और अपडेट आता ही रहता है। YouTube इतना अच्छा अपडेट लाता है दोस्तों जो सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। तो जी हाँ दोस्तों, आज मैं बताने वाला हूँ दो नए अपडेट के बारे में जो अभी तक कोई नहीं जानता है। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और आप सबके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दोस्तों वह अपडेट मोनेटाइजेशन के ऊपर है और आपके जो एक शॉर्ट मतलब कि एप्लीकेशन के रूप में मिला है, जो शॉर्ट फीचर मिला है जिसमें आप वीडियो बना सकते हैं टिकटॉक के जैसा, उसका भी एक अपडेट आया हुआ है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, उसी के बारे में आज मैं बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अपडेट बताने से पहले मैं आपको बता दूं, जो भी अपडेट निकलता है पहले मतलब कि लॉन्च नहीं होता, पहले तो उसका नोटिफिकेशन सबके पास जाता है। तो इसलिए दोस्तों सबसे पहले मैं फेस कैम वीडियो बनाकर उसका नोटिफिकेशन देता हूं। लेकिन दोस्तों जैसे ही अपडेट लॉन्च होता है, मतलब कि उसको यूज करने के लिए हम सबके लिए लॉन्च हो जाता है, तो उसको मैं दोस्तों रिव्यू करके खुद ही बताता हूं। तो इसलिए दोस्तों जितनी भी वीडियो आए अपडेट के बारे में वो लोग वो पूरी वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि दोस्तों सब वीडियो हमारी इंपॉर्टेंट रहती है और आप सबके लिए बहुत ही ज़्यादा नॉलेजेबल रहती है। तो चलिए दोस्तों अपडेट के बारे में बताते हैं। और दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर रहे हैं, क्योंकि जितनी भी वीडियो आती है हमारी सब इंपॉर्टेंट ही रहती है। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं कौन सा दो नया अपडेट है। पहला अपडेट की बात करूं दोस्तों तो एक Yt studio में आया है, जो कि दोस्तों आप यूज करते भी होंगे, अगर आप यूट्यूबर हैं तो Yt studio ज़रूर यूज करते होंगे। तो उन्हीं के ऊपर आया दोस्तों ये, खासकर जिनका मोनेटाइजेशन ऑन हो गया है उन सब के लिए ये अपडेट आया हुआ है। दोस्तों अपडेट ये है, जैसा कि आप पहले अपना मोनेटाइजेशन ऑन करते थे Yt studio में, तो अगर आपका टेन मिनट के वीडियो रहता था तो आपको एक ऑप्शन वहाँ पर Youtube studio में मिलता था जाकर। तो Youtube studio में आप जाकर वहाँ पर सेटिंग करते थे कि हमारे मिड रोल ऐड लगे। मिड रोल ऐड मतलब जैसा कि आप जानते भी हैं कि वहाँ पर ऐड सबसे ज़्यादा आते हैं मिड रोल ऐड में। तो वहीं पर दोस्तों मिड रोल ऐड लगाने का Youtube studio में ऑप्शन होता था जो कि टेन मिनट के अंदर होता था। लेकिन अब वही अपडेट के अनुसार मतलब कि एट मिनट के अंदर अब आ गया था, तो एट मिनट में सब मिड रोल ऐड लगाते थे Youtube studio में जाकर। लेकिन वही चेंज होकर दोस्तों अब Yt studio में आ गया है। जैसे दोस्तों आप Youtube studio में जाकर लगाते थे, क्रोम ब्राउजर से जाकर या कोई ब्राउजर जाकर, यूट्यूब Youtube studio से जाकर उसको मिड रोल ऐड को ऑन करते थे, तो वही जो अपडेट आया है Yt studio में आ गया है, जो कि मोबाइल फ़ोन से आप यूज कर सकते हैं, अपने ऐप से यूज कर सकते हैं। अब अपने ऐप से ही मिड रोल ऐड को लगा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही अच्छा अपडेट है, जिनका मोनेटाइजेशन ऑन है उन सब के लिए ये बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग अपडेट है। अब आपको वहाँ Youtube studio में जाने की ज़रूरत नहीं है, अब आप Yt studio से ही अपने मिड रोल ऐड को ऑन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये सबसे पहला अपडेट था, वो सबसे खास जो है मोनेटाइजेशन जिनका ऑन था उन सब के लिए अपडेट बहुत ही इंटरेस्टिंग था। अब चलिए दोस्तों दूसरे अपडेट की बात करते हैं, कौन सा दूसरा अपडेट है आप सबके लिए वो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। जैसे दोस्तों आपको मैं पहले ही बता दिया कि एक शॉर्ट फीचर आपको मिला है जिसमें से आप टिकटॉक जैसा वीडियो क्रिएट कर सकते हैं।
तो उसमें ही अपडेट आया हुआ दोस्तों। जैसे पहले उसमें क्या होता है, जैसे बहुत सारे लोग गाने वहाँ पर शूट करते हैं, काफ़ी लोग अपने कमेंट्री देकर मतलब कि कुछ चैनल के बारे में बताकर अपनी वीडियो को वहाँ पर शूट करके अपलोड करते हैं, तो उन्हीं सब के लिए दोस्तों अपडेट आया हुआ है। जैसे दोस्तों ट्रैफिक सोर्स यूट्यूब वीडियो का आप देखते थे, वहाँ पर ऑप्शन होता था यूट्यूब स्टूडियो में, अभी भी ऑप्शन है। ट्रैफिक सोर्स में आपको यूट्यूब वीडियो का रेंज दिखाया जाता था कि कितने दिन में कितना तेज़ी से आपकी वीडियो ग्रो हो रही है। तो दोस्तों वही ऑप्शन एक लाइन और वहाँ पर ऐड कर दिया गया है जिसका यूट्यूब शॉर्ट का फीचर दे चुका है। तो वहाँ पर दोस्तों अब जितने भी यूट्यूब शॉर्ट में वीडियो बनेंगे आपके चैनल पर, वहाँ पर दोस्तों उसका रेंज दिखाया जाएगा यूट्यूब स्टूडियो के ट्रैफिक सोर्स में। तो दोस्तों आपने चार्ट भी देखा, मैंने आपको अच्छा से समझाया भी। अब जब भी लॉन्च होगा हमारे फ़ोन में, आपके फ़ोन में, आप कमेंट करिएगा, हम आपको उसका रिव्यू करके पूरा कंप्लीटली बताएंगे कैसे इसको यूज किया जाता है और कैसे हम इसको जान सकते हैं ट्रैफिक सोर्स कैसे जा रहा है। और जो मैं पहले अपडेट बताया मिड रोल ऐड का, उसके बारे में भी मैं रिव्यू लेकर आऊँगा। तो दोस्तों आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर रहे हैं, जैसे कि आप अगर चैनल को ना सब्सक्राइब कर रहे हो तो फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ एक नए दिवस में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।